हेई गाज येर इस प्यूश्ट राठोडर हूं मैं आप सभी का मेरी चैनल में हरदीक स्वागत करता हूँ तो दोस्तो आशा रखता हूँ कोई पिछले वाला वीडियो प्रॉफिट लॉस और डिसकाउंट वाला आप सभी को पसंद आया होगा अगर उस वीडियो में आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कॉमेंट बॉक्स में उस क्वेरी को कॉमेंट कर सकते हैं और आज हम क्या पढ़ेंगे आज हम पढ़ेंगे एवरेज जिसके प्री में एक से या दो कुशन्स आते हैं में इसके डियाई सेट आते है या फिर डेटा सफिसियंसी में उस question को पुछा जाता है डेटा सफिसियंसी के एक से दो question होंगे और हर question दो marks का होगा तो friends आज के lecture का सबसे पहला concept माल लिजे कि तीन बंदे है सारुख खान, सलमान खान और अमिर खान तो उन तीनों के पास कोई number of chocolates होंगे जैसे कि सारुख खान के पास एक चोकलेट है सलमान खान के पास तीन, आमिर खान के पास five तो और मुझे इन तीनों के पास जितने भी chocolates है तो मैं पुछूंगा कि इन तीनों का average क्या होगा मतलब कि number of chocolates का average क्या होगा तो हम कैसे निकालेंगे कि जो total of chocolate से उसको उपर और divided by number of person ठीक है तो total कितनी chocolate 1 plus 3 plus 5 और number of person होंगे 3 तो यह बन जाएगा 9 upon 3 मतलब यह बन गया 3 तो अब आप सुचेंगे कि यार यह तो एकदम easy सा question है यह क्यों पटाया तो इससे एक beautiful concept निकल के आता है तो वो भी हम पढ़ ले दे यह 1, 3 और 5 यह तीनों कैसे number है यह तीनों odd number है मतलब कि अगर exam में आपको question आए कि average of first 3 odd number क्या होगी first 3 odd number की average क्या होगी तो जितने number उतनी ही average मतलब कि यहां मैं 3 को मिटा के 50 लिख दू तो answer 50 यहां मैं 50 को मिटा के 100 लिख दू तो answer 100 तो friends जैसे हमने दिखा कि average of first and odd number और याद रखना यहां number हम कौन से count करेंगे natural number ओके तो average of first and odd number की average होगी n मतलब कि 50 पुछे तो 50 100 पुछे तो 100 जितने भी पुछे first उतना answer होगी अब average of first and even number का average क्या होगी n प्लस 1 मतलब कि 3 first even number है 2, 4 और 6 मतलब यहां 3 even number से तो answer आएगा 4 इसको verify कर लेते हैं 2 प्लस 4 मतलब 6 6 प्लस 6, 12, so 12 upon 3 तो answer 4 और अगर आपको पुछे exam में की average of first 99 even number तो answer क्या आएगा 99 plus 1 तो 100 answer हो गया तो friends अभी तक हमने odd और even के बारे में देखा odd का n और even के लिए n प्लस 1 एवरेज होगी अब देखते average of first and natural number मतलब की 1, 2, 3, 4, 5 up to n मतलब यहां कोई भी number odd या even ऐसे कुछ नहीं है सिर्फ 1, 2, 3 लेके n तक तो इसकी average होगी n प्लस 1 by 2 मतलब की यह example है 1, 2, 3, 4, 5 इसकी average मुझे निकाल नहीं है तो कैसे निकाल लेगे 1 plus 2, 3, 3 plus 3, 6, plus 4, 10, plus 5 मतलब 15 अपन नमबर कितने 5 टोटल so 15 by 5 is equal to 3 यह conventional method होगी यह shortcut है कि इधर कितने नमबर है 5 तो 5 plus 1, 6 by 2 तो 3, direct answer आगा है तो अब यह एक दूसरा example है जो कि SSCGL की pre में पुछा गया था कि first 100 natural number की average क्या होगी यह 4 option दे रखे अगर मैं इस short trick से करूँ तो 100 plus 1 मतलब 101 by 2 तो सीधे से answer आजाएगे कि 50.5 तो friends, अब एक करते एक beautiful question इस concept को समझने के बाद आप जहां भी बैठे होंगे ताली बजाना सुरू कर देंगे जैसे कि 55 का मुझे square करना है तो हम कैसे करते थे 55 into 55 मतलब सभी को पता था कि 5 के बाद क्या number आएगा मतलब इधर plus 1 कर दे 5 plus 1 6 मतलब 5 into 6 30 और 5 का square 25 मतलब 3 0 25 ओके ऐसे 5 के बाद 6 आए तो 5 into 6 30 लिख दिया और 5 का square 25 इसी concept से दुसरा concept आता है इधर पहला पहला number दोनों में same है और जो दुसरा दुसरा number है इन दुनों का addition करें तो क्या आता है 10 आता है तो अब मैं इसी concept का दुसरे में use करता हूँ माल लेजे को कोई number है 56 into 54 तो यही trick दोनों में पहला number same है और दोनों का addition 10 तो इसके बाद यही trick 5 के बाद 6 आता है तो 30 और 6 into 4 24 3024 answer तो friends उसी concept को अब इसमें use करते है 63 into 67 दोनों के unit digit है उसका addition 10 और दोनों में जो पहला मतलब 6 6 same है तो क्या करेंगे 6 के बाद क्या आएगा 7 तो 6 into 7 42 लिख दिए और 3 into 7 क्या होगा 21 तो that's our answer अब इसमें भी करते है 8 8 same है और 2 plus 8 10 बनता है तो 8 के बाद क्या आद है 9 तो 8 into 9 मतलब 72 और 2 into 8 मतलब 16 7 to 16 answer इसमें भी 37 into 33 7 plus 3 10 और 3 3 same है तो 3 के बाद क्या आएगा 4 तो 3 into 4 12 और 7 into 3 21 So that's our answer तो friends अब करते है दूसरा concept जो इसी सम में काम आएगा माली जी कि नंबर है 3, 4, 5, 6 और 7 ये consecutive natural नंबर है अब मुझे उसकी average निकाल निये तो क्या निकाल लेगे उपर टोटल 3 plus 4 7 plus 5 12 12 plus 6 18 plus 7 25 और नंबर है 5 तो ये average क्या बनी 5 अगर मुझे direct answer चाहिए तो मैं क्या करूँगा यहां से 2 मिटा दूँगा और यहां से 2 मिटा दूँगा तो बीच वाला number मेरी average बन गई तो दोस्तो अभी जो अमने concept दिखा उसमें average 5 आई तो number क्या कहते मतलब 5 numbers average से मुझे निकाल ले तो आगे 3, 4 और बाद में 6 और 7 मतलब कि अगर मुझे average 5 पता है 5 consecutive natural number की तो मुझे सभी number मिल जाएगे 3, 4, 5, 6 और 7 यही concept आप इस सम्में average of 5 consecutive natural number is 65 ठीक है then what is the multiplication of first and last number average 65 मतलब 5 number की average 65 तो आगे के 2 क्या होगे 64 and 63 और पीछे के 2 क्या होगे 66 and 67 ठीक है और बूला की then what is the multiplication of first and last number first यह और last यह मतलब 63 into 67 मतलब वो वाले trick 66 same और 3 plus 7 10 तो 6 के बाद की आएगा 7 तो 6 into 7 42 और 3 into 7 21 तो friends अब करते हैं यह दोसा ठीक है यहां बूला की 5 consecutive odd number की average 117 है मतलब 5 consecutive average 117 तो 117 odd है मतलब पीछे वाला क्या होगे 115 और यह बनेगा 113 यह बनेगा 119 और 121 और पूछा है कि what is the second largest number तो that's our answer अब करते हैं 6 consecutive even number यह सम्द करने के बाद आपका confidence आस्मान फार चुका होगा तो आप बूलेंगे कि आप मैं इसको आसाने से करता हूँ लेकिन आप यहां फसोंगे मैं दिखा था हूग ऐसा 6 consecutive even number पूछा है और उसकी average है 211 और बूला कि addition of smallest and largest number पूछा है ठीके मतलब 211 average हुई लेकिन 211 वो odd number है और यहां even number है मतलब 211 ऐसे आएगा 210 और 212 यह दोनो even number की average 211 आएगी मतलब यह number है यह नहीं तो इसके आगे वाला क्या होगा 208 इसके आगे वाला 206 इसके बाद 214 216 पूछा क्या है addition of smallest and largest 206 plus 216 तो बन जाएगा 422 तो फ्रेंड्स मैंने बोला कि 211 वो 6 consecutive और even number की average थी तो 211 आया क्या से 210 और 212 अगर आपको यह समझ नहीं आथा तो हम इसी समको करने के बाद आपको verify करेंगे ठीक है माले जाएगे 6 consecutive number है 2, 4, 6, 8, 10 and 12 तो इसके average क्या बनेगी 2 plus 4, 6 6 plus 6, 12 plus 8, 20 plus 30, plus 42 और number कितने 6 तो average बनगे 7 मतलब average odd आई इस दोनों के बीच में इसी प्रकार से तो friends करते हैं अब यह सम बुला है कि 7 consecutive odd number की average है 3, 1, 8, 3 अब मुझे average of first 4 number निकलना है ठीक है तो average 3, 1, 8, 3 और number 7 मतलब कि 3, 1, 8, 3 लिख दिए 7 है तो पीछे 3 और आगे 3 मतलब 3, 1, 8, 5 यह 8, 7 यह 8, 9 बनेगा आगे क्या बनेगा? 8, 1, 7, 9 और 7, 7 3, 1, 7, 7 ठीक है? अब बुला कि average of first 4 number मतलब यह पहला, दुसरा, तिसरा और यह 4 इन चारों की मुझे average चाहिए तो मैंने बुला क्या था? कि जो दुसरा और तिसरा है इन दोनों के बीच का मतलब 79 और 81 की average 8, 0 रगे 3, 1 So 3, 1, 8, 0 That's our answer अब करते हैं यह एक नया type का pattern जहां पर difference same है यहां difference और x value में difference 5 same है तो इसका मुझे average निकलना है तो एक short trick है कि first plus last by 2 मतलब कि 5 plus 30 तो बन जाएगा 35 by 2 मतलब 17.5 तो friends यहां की short trick किया हुई first plus last upon 2 मतलब जहां भी difference same हो तो यह technique अब इसको verify करेंगे तो 5 plus 10 15 plus 15 30 plus 20 50 plus 25 75 plus 30 बना 105 और नंबर कितने 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो 6 तो आएगा 17.5 लेकिन हम उसको addy क्यू करें जब हमारे पास यह short trick है ठीक है अब वही pattern का दूसरा साम यहां भी 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 difference same है कि इसका 3 का मतलब same तो first plus last upon 2 so 3 plus 21 24 by 2 so 12 average बन गई तो दोस्तों आज हमने 4 type किये average में पहला type अगर odd आए तो n के लिए पुछा है तो answer n अगर even में n के लिए पुछा है तो answer n plus 1 फिर इसमें difference same हो तो first plus last by 2 और अगर natural number हो तो n plus 1 by 2 ठीक है तो दोस्तों फटा-फट से revise कर ले थे first n odd तो n answer average first n even तो n plus 1 first n natural तो n plus 1 by 2 और difference अगर same है तो first plus last by 2 ये इसका आप एक screenshot ले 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 ना तो friends अब हम करते है fifth concept आज के दिन गाँ ठीक है यहां बोलाए कि X is a positive integer such that the average of X 12, 13, 14, 15, and 16 lies from 90 to 24 मतलब कि ये जो 6th number है उनकी average 19 से लिके 24 के बीच में है okay so how many values are possible for X मुझे X के लिए कितनी possible value है इस average के लिए वो ढूनना है ठीक है तो average क्या होगी X plus 12 plus 13 plus 14 15 plus 16 तो हम इन सभी को add करेंगे तो क्या बनेगा 12, 13, 25, 40 और ये बनेगा 54 plus 16 मतलब X plus 70 और number कितने 6 और माल लिजी कि अभी हम average 19 लेते हैं ठीक है तो 6 इस सेड़ चला जाएगा so X plus 70 ये बन क्या आएगा 114 तो X की वेल्यू क्या आएगी 44 ठीक है अगर मैं average 24 लूँ तो X plus 70 अपॉन 6 ये तो सेम रहेगा और इधर 24 तो X plus 70 is equal to 144 तो X की वेल्यू क्या आएगी 74 मतलब कि X की वेल्यू 74 से लेके 44 इनके बीच में आ सकती है ठीक है तो यसे कितने टोटल नमबर हुए 74 माइनस 44 30 और ये इंक्लूड़ेड है इसलिए प्लस 1 तो 31 वेल्यूस तो दोस्तो अभी जो हमने concept सिखा इसके भी एक short trick है और वो short trick ऐसी है average की दू नमबर के बीच में लाई करती है से लिख दिया और प्लस 1 मतलब 5 to 6 30 प्लस 1 तो ये आए गाए answer 31 मतलब अगर आपको पूछा है कि 45 से लेके 55 ओके तो हमने जो पहले किया वो सब आपको नहीं करना है आपको direct answer लाएना है 55 और 45 का difference कितना है 10 और नमबर कितना है 6 और प्लस 1 मतलब ये बन जाएगा सही 61 So that's our answer तो friends that's all for today average के सभी concept को मैं यहीं समाप्त करता हूँ और yes जिनको average का A भी नहीं आता था वो ये वीडियो देखने के बाद average में बहुत कुछ सिक्के जाएंगे ओके friends और जिन्होंने profit, loss और discount वाला मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है then please go back और वो वीडियो जरूर देखे क्योंकि उस वीडियो में मैंने SBI PO level के questions डिसकस किये हो तो आपको वो वीडियो देखना ही चाहिए और इस वीडियो को आपको अच्छा लगाओ तो लाइक कीजी अपने दुस्तों किशा शेर कीजी और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकूल ना भूले और बने रहे हैं मेरे इस कोर्स के साथ